मानव आहार में दालें प्रोटीन का महत्वपूर्ण स्रोथ हैं जिन में लगभग 20 से 25 प्रतिशत प्रोटीन पाया जाता है भोजन में प्रयोग में आने वाली दालें मुख्य तहब प्रसंस्कृत छिलका रहित एवं दो टुकणों वाली होती हैं इसलिए डाल बनाने के लिए बीजों पर से छिलका उतारना एक प्रमुख क्रिया है इसके लिए डालों को सर्व प्रथम उपचारित किया जाता है और तत्पश्चात ही उनका प्रसंसकरण किया जाता है भारत में कुल डालन उत्पादन का लगभग 75 प्रतिशत भाग मुख्यतह शहरी क्षेत्रों में स्थित, मध्यम एवं बड़ी क्षमतावाली व्यावसाइक डाल मिलों में प्रसंसकरण हेतु उपयोग किया जाता है ग्रामीन क्षेत्रों में कुटीर उद्योग के रूप में डालों की मिलिंग बहुत कम होती है और इसी वजह से क्रिशकों से खरीती गई एक फसल तथा प्रसंसकरण डालों के मुलियों में भारी अंतर होता है डलहन के प्रसंसकरण में होने वाली लाभ में ग्रामीनों की हिस्सेदारी बढ़ाने के उद्देश से भारतिय डलहन अनुसंधान संस्थान कानपुर ने एक महत्वपूर्ण पहल की है जिसके अंतरगत आसानी से स्थापिद एवं संचालित की जासकने वाली लगू डाल म मिल को विकसित किया गया है आई आई पी यार लगू डाल मिल सभी प्रकार की डालों के प्रसंसकरण में संतोष जनक परिणाम दे रही है प्रसंसकरण में होने वाली क्षती को नियूनितम रखने के उद्देश से इस मिल में उर्धवाधर रबर तथा स्टील डिस्क का प्रयोग किया गया है मिलिंग से पूरू, पिटिंग के उद्देश से इस लगू दालमिल में एक एमरी रोलर भी जोड़ा गया है जिससे दानों का छिलका उतारने वह खरोंच डालने का काम आसान हो गया है IIPR लगू दालमिल एक संपूर्ण इकाई है जिसमें दलहन प्रसंसकरण में होने वाली सभी प्रक्रियाओं जैसे पिटिंग, मिलिंग, ग्रिडिंग, सफाई आदी का कार्य एक साथ किये जा सकते हैं इस मिल में रबर डिस्क के स्थान पर लहरदार स्टील डिस्क का प्रयोग करके दलिया या पशु आहर भी बनाया जा सकता है IIPR लगू दालमिल परिशानी रहिद परिचालन तथा नियूनतम रख रखाव को ध्यान में रख कर डिजाइन की गई है इसकी कारिक्षमता एक क्विंटल प्रती घंटा है तथा इसे चलाने के लिए दो HP का एकल फेज मोटर लगा है लगभग 50 क्विंटल मात्रा की मिलिंग के उपरांद इसके रबर डिस्क को बदलने की आवश्यक्ता होती है जिसे बिना किसी विशेश प्रशिक्षन के आसानी से बदला जा सकता है भारत वर्स में करीब 180 लाग से लेकर 190 लाग टन दलान फसलों का उत्पादन होता है और जितना भी ये संसकरन किया जाता है प्रोसेसिंग की जाती है उसका 75-30 हिस्सा एक बहुत बड़ा हिस्सा बड़ी दालमिलों में होता है लेकिन चुकि गाओं में इसका उत्पादन होता है जदी इसका संसकरन जदी गाओं में कर लिया जाए तो किसान भाईयों को उलाब ज़ादा मिलेगा तो जो इस तरह से भारतिय दलहन अनुसंधान संस्थान ने एक छोटे अस्तर की जो दालमिल बनाई है इसकी लागत बहुत कम है किसान भाई चाहें तो इस दालमिल को खरीद करके अपने हाँ ही दाल की प्रोसेसिंग संसकरन करके काफी अच्छा पादा उठा सकते हैं भारतिय दलहन अनुसंधान संस्थान कानपुर जहां किसानों के बहतर भविश्य के लिए निरंतर नए नए अनुसंधान कर रही है वहीं IIPR लगू दालमिल जैसी तकनीक का आविशकार कर दलहन कृशकों में उद्यमिता का विकास करने के लिए भी प्रयासरत है कर दो